यूपी के बस्ती जिले के छाबनी थाना शेतर से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है इस खटना के बाद पीडिता महिला ने अम्बुलेंस चालक के खिलाफ लखनो के थाना गाजीपुर में मामला दर्श कराया पीडिता ने आरोप लगाते हुए कहा कि अम्बुलेंस कर्मियों ने उसके पती की ऑक्सीजन हटा कर उसे बाहर फेग दिया जिसके बाद उसने डायल 112 पर सूचना दी घटना स्थल पर पुलिस पहुँची और महिला के पती को CHC हर रिया में भरती कराया गया जहां से कोरकपुर मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया वहाँ पर इलाज के दौरान पीडिता के पती की मौत हो गई मेडिकल मेडिकल मेल गई रे ले जाए तो मेड़ना खाली रहा उसे प्राइबेट हास्पीटल में उनके भरती कराय लिए इंपीरिया हस्पीटल फिन भरती कर लिए एक दो दिन उन इलाज भाइल फिन पाइसा के दिक्कत हो लागा एक देड़ लाख रुपिया लग चुका तो कुछ भायदा नाई भाइल ने बोले कि हमें से छुट्टी दाम घरे लेके जाब तो कहना तो एक टू डेडिस राले कि पहां करांटर पर तक अब नमबर देली स्कों में अबूलेंस चाहिए तो बॉले लेला बात कईला तो नमबर लेला भाई हमार बात कईला एंबूलेंसाइल लएके चुछ और के उन्सिट्रवम्रीज के हमोंक सबके साथ में बैठा एक उलास फिने पिट्रों मत पांप तो आगे शी कुछ दूर कदम जाय के हमोना हमँ बात की आगे बइठा नाइज़ इसपा करली लखनो बन ईवक जाई फीन हमा रहा लाई नहीं हम रहा हम स्क्यूरी. हाँ फिन हमें आगे पिटोल पंसे कुछ कदम आगे बैठा लहलस हमें आगे फिन बोला ता कि अलाखनों निभुक जाई अब तो अब तुहें हम फिन पीछ बैठा दे तम करी ठीक बाद तब फिन कुछ दूरी तक जाए कि अपन बाद चीत यहार वहार घुमावत रहा तरह पिन कहाता कि इनके इलाज करा आगा आगा दास बीस हजार हो तो है लाए तो पहुं भरती करा दी कहली बाद नाए हमरे लगे पैसा बग को चुनी नाइबा अजोन खेत खरियां थो धेर रहलू हो कुल यहां हम हाटा देली इलाज बहुत कर अड़ी नाए ठीक होता ता है तक हाता कि ठीक बाद तब आपन इसे काईलिस फिने कुछ दूरी तक जाए के हमें छेड़ खानी करे लागल छेड़ खानी करे लागल बोला ता हुँ उन तो बची है नाई आई अब तू का अब सीता सबेतिरी बन के का कर भूग अब हमकाली बाब हमें इसन कुछ ना बोल आई जाए अगे बाद न निविक जाए तब तुम्हा फिन आगे बैठाद करे लागल तब पहुत जादा दिकत करे लागल ताब हमें आगे वे का हुट है काहा था भी अच्छा रुका ठोड़े दी मिनट के लिया मुंहचू पर अब रखा आब हमें लगल हुट शेओं पीडिता ने बताया कि जब उसने चिलाने की कोशिश तब करीब देड़ सौ किलोमीटर की दूरी तैक करने के बाद बस्ती पहुंचने से कुछ दूर पहले एंबुलेंस वालों ने उसके पती को एक सुनसान जगह पर फेक दिया जिससे उनके बिमार पती को चोट आए और ऑक्सिजन निकालने की वज़र से उनकी तब्यद बहुत जादा खराब होने लगी आननफानन में अस्पताल लेकर गए जहां उनकी मौत हो गए इस पूरे मामले पर बस्ती स्पी गोपाल चौधरी का भी बयान सामने आया है पुलिस ने बताया कि नीजी एंबुलेंस चालको द्वारा महिला के साथ अभधरता की गई समाचार पत्र में प्रकासित एक नीजी एम्बूलेंस के चालक द्वारा महिला से अबद्रता के आरोप के बारो में बताना है कि 29 अगस्त को अनुप साहनी अपनी बेहन और जीजा जी के साथ लखनों से सिदार्थ नगर के लिए एक नीजी एम्बूलेंस में निकले थे इनके जीजा जी का वहां प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था यह जनपत बस्ती में थाना चाहवनी में पहुचे तो कुछ इनका विवाद हुआ तो एम्बूलेंस वालों ने इनको उतार दिया इन्होंने पुलिस को कॉल किया पुलिस तुरंत मौके पर पहु पुलिस ने बताया कि महिला तवारा लगाया आरोपों की जाच की जा रही है और एम्बूलेंस चालक परमाम लादर्श कर लिया गया है कर दो, कि जा धरोपों की जाच की जाचा उबूलेंस पुलिस रज़ जकिन की जाचार दो जबूलेंस तुर्णक चालक परमाटको सुछ साफ को रहाई आरोपों की जाचे अचाहिए तुर्णक जाचार